हेलो फ्रेंड्स, आज हम बनाएँगे ग्रेवी वेज मंचूरियन, बिल्कुल रेस्टोरेंट स्टाइल सुपर टेस्टी। इसे आप फ्राई राइस के साथ सर्व कर सकते हैं, नूडल्स के साथ सर्व कर सकते हैं। बनाने में बिल्कुल इजी तरीके से हम बनाने वाले हैं।
तो चलिए आज की टेस्टी रेसिपी बनाना शुरू करते हैं।
इसे बनाने के लिए हम लेंगे कुछ वेजिटेबल्स। इसके लिए मैंने ली है बंद गोभी, इसे मैंने अच्छे से कस लिया है, थोड़ी सी गाजर और शिमला मिर्च और स्प्रिंग ऑनियन। इन सब वेजिटेबल्स को हम एक मिक्सिंग बाउल में डालेंगे। आप चाहें तो गाजर और शिमला मिर्च को स्किप भी कर सकते हैं, बंद गोभी और स्प्रिंग ऑनियन से भी मंचूरियन बॉल्स रेडी कर सकते हैं। इसके बाद में इसमें डालेंगे आधा चम्मच काली मिर्च पाउडर, आधा चम्मच रेड चिली पाउडर और नमक इसमें आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डालें। मैंने यहाँ आधा चम्मच नमक इसमें डाला है और परफेक्ट बाइंडिंग के लिए डाला है कॉर्नफ्लोर आधा कप इसमें डालेंगे, एक चौथाई कप मैदा डालेंगे। अब इन्हें हम मिक्स कर लेंगे। इसे मिक्स करने में हम पानी का यूज़ नहीं करेंगे क्योंकि इसमें हमने नमक डाला है। नमक वेजिटेबल्स में पानी को रिलीज़ करता है। अब हम बनाएँगे मंचूरियन बॉल्स। इसके लिए जो मिक्सचर हमने रेडी किया था उसको हम थोड़ा सा लेंगे और हथेली पे प्रेस करके छोटी छोटी सी बॉल्स रेडी करेंगे। बॉल्स छोटी या बड़ी आप अपनी इच्छा से कर सकते हैं। यदि मिक्सचर थोड़ा सा लूज़ रखें तो आप इसमें थोड़ा सा अरारोट या मैदा मिला सकते हैं। ये देख सकते हैं, इस तरह से आप ये सारी बॉल्स को बनाना है। आप इन बॉल्स को बना के एक साथ प्लेट में रख लें और फिर उसके बाद में आप इसे फ्राई करें। ये देख सकते हैं, इस तरह से हमने सारी बॉल्स बना के रेडी कर ली है और अब इसे हम फ्राई करेंगे। इसके लिए मैंने पैन में पहले से ही ऑयल गरम कर लिया है और एक एक करके सारी बॉल्स इसमें डाल देंगे। गैस की फ्लेम को मीडियम रखेंगे, तेज़ फ्लेम बिल्कुल नहीं करनी वरना बाहर से तो ये जल जाएँगे, अंदर से कच्चे रह जाएँगे। ये देख सकते हैं फ्रेंड्स, इस तरह से हम इन्हें सारी को फ्राई कर लेंगे। ये फ्राई हो चुकी है, अब इन्हें हम प्लेट में निकाल लेंगे। बस इसी तरह से इसी कलर की बॉल्स को हमें फ्राई करनी है। ये मंचूरियन बॉल्स फ्राई होके रेडी हो चुकी है। ये देखिए, अब इसके बाद में हम नेक्स्ट प्रोसेस में बनाएँगे इसकी ग्रेवी। ग्रेवी के लिए एक पैन में दो बड़े चम्मच ऑयल डालेंगे और बारीक कसा हुआ लहसुन और अदरक डालेंगे। आधा मिनट तक इन्हें हम अच्छे से पका लेंगे। इस ग्रेवी में लहसुन का फ्लेवर बहुत अच्छा लगता है। अब इसमें डालेंगे हम कटा हुआ प्याज। थोड़ी मोटी शेप में हमने यहाँ प्याज कट किया है, वो इसमें हल्का गोल्डन ब्राउन होने तक इसमें हम फ्राई कर लेंगे। और अब इसमें डालेंगे हम कटी हुई शिमला मिर्च, ये भी थोड़ी बड़ी शेप में हमने काटी है। रेड शिमला मिर्च और ग्रीन शिमला मिर्च का यहाँ यूज़ किया है। आपके पास में रेड शिमला मिर्च नहीं हो तो आप केवल ग्रीन शिमला मिर्च भी इसमें आप डाल सकते हैं। इसे हमें ज़्यादा नहीं पकाना है, बिल्कुल आधे मिनट तक ही इन्हें पकाएँगे। इसमें हल्का क्रंचीपन रहना चाहिए। अब डालेंगे एक चम्मच सोया सॉस, एक चम्मच रेड चिली सॉस और एक चम्मच डालेंगे ग्रीन चिली सॉस और एक चम्मच डालेंगे इसमें टोमेटो सॉस।
manchurian gravy में सॉस का बहुत अच्छा फ्लेवर आता है, टेस्ट आता है और इसे हम थोड़ा सा पका लेंगे ताकि इसमें बिल्कुल स्मोकी फ्लेवर आए। ये देख सकते हैं आप। और अब इसमें डालेंगे हम आधा चम्मच नमक, आधा चम्मच ब्लैक पेपर और आधा चम्मच डालेंगे इसमें रेड चिली पाउडर। मसाले इसमें हम ज़्यादा कुछ भी यूज़ नहीं कर रहे हैं, केवल नॉर्मल मसाले डालेंगे। अब इन्हें हम अच्छे से पका लेंगे। और अब बनाएँगे इसकी ग्रेवी। ग्रेवी के लिए हम लेंगे दो चम्मच कॉर्नफ्लोर, एक छोटे बाउल में कॉर्नफ्लोर डाल देंगे और आधा कप इसमें पानी ऐड करेंगे और इसे अच्छा सा एक बैटर रेडी करेंगे। इसको हम मिक्स करते जाएँगे, इसमें कोई लम्स नहीं आना चाहिए। इस ग्रेवी के लिए कॉर्नफ्लोर का होना बहुत ज़रूरी है। कॉर्नफ्लोर से ये ग्रेवी रेडी होती है और परफेक्ट टेक्सचर इसका आता है। अब ये कॉर्नफ्लोर हम एक बार में नहीं डालेंगे, दो बार में थोड़ा थोड़ा करके इस ग्रेवी में डालेंगे। ये देखिए, और एक कप इसमें डालेंगे हम पानी। पानी डालने के बाद में इसे हम पकाएँगे, एक उबाल आने तक अच्छे से पकाएँगे और मिक्स करते जाएँगे। ये आप देख सकते हैं, इसका अच्छे से कलर भी आ चुका है और इसमें गाढ़ापन भी आ गया है। कॉर्नफ्लोर से इस ग्रेवी में अच्छे से गाढ़ापन आ जाता है। और अब इसमें डालेंगे हम मंचूरियन बॉल्स जो हमने फ्राई करके रेडी की थी, वो इसमें हम एक एक करके डाल देंगे और इसे में एक अच्छा सा एक उबाल आने देंगे और इसे मिक्स कर लेंगे। ये देखिए शानदार वाले मंचूरियन रेडी हो चुके हैं और इसकी ग्रेवी भी परफेक्ट बनी है। अब इसे हम गर्मा गर्म सर्व करेंगे। बिल्कुल रेस्टोरेंट की जैसे शानदार वाली ग्रेवी वेज मंचूरियन बन के रेडी हुई है। आप इसे फ्राई राइस या नूडल के साथ सर्व करें। फ्रेंड्स, बहुत ही अच्छी लगती है। और एक बार इस तरीके से यदि आप घर पे बना लेंगे तो हमेशा बिल्कुल आसान तरीके से आप आराम से इसे बना लेंगे और सुपर टेस्टी ये आपके हाथों से बन जाएँगे। आप इसे ज़रूर ट्राई करें। और यदि रेसिपी आपको अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो मिलते हैं हमारे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।